दोस्तों, जैसे जैसे इलेक्शंस यानी कि कोई भी चुनाव नज़दीक आते हैं तो गवर्नमेंट भर्तियाँ निकलती जाती हैं, चाहे वो स्टेट्स की हो या सेंट्रल की हो। आज ऐसी चार बड़ी गवर्नमेंट जॉब्स की अपॉर्चुनिटी लेकर मैं आ चुका हूँ अपने इस चैनल accounting guruji पर, जो है टेंथ पास आउट के लिए, ट्वेल्थ पास आउट के लिए, ग्रेजुएट के लिए स्पेसिफिक। और ये वेरियस भर्ती हैं और बहुत बड़ी मात्रा में निकली हुई है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे, चाहे वो एज हो, चाहे वो आपका सिलेक्शन प्रोसेस हो, चाहे वो आपका फीस हो, चाहे वो आपकी एलिजिबिलिटी हो, सब कुछ बताऊंगा आज की अपनी इस वीडियो में। अगर आप इन सभी जॉब में अप्लाई करना चाहते हो या कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हो तो सभी जॉब के लिंक और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। अभी के लिए चलते हैं वीडियो में आगे और स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं कौन-कौन सी है वो चार गवर्नमेंट जॉब्स जो हाल ही में निकली है, जिनकी फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है। देर किस बात की, अगर आपका भी सपना है गवर्नमेंट जॉब पाना तो फटाफट से जो है वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को आगे देख लीजिए। सबसे पहली जो भर्ती है यहाँ पर वो एसएससी की तरफ से निकल रही है, जिसका नाम है SSC selection post twelfth recruitment 2024। यहाँ पर आप देख सकते हो वेरियस वैकेंसीज है। अगर मैं वैकेंसीज की बात करूँ तो एसएससी जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हर साल अपनी भर्तियाँ निकालता है। वैसे उनका कैलेंडर जो है एक, एक साल पहले ही जारी हो जाता है कि नेक्स्ट ईयर में ये कब कब किस किस की भर्ती लाने वाले हैं। अगर आप एसएससी का वो कैलेंडर देखना चाहते हैं तो मैं उस पर भी एक वीडियो बना सकता हूँ। एसएससी ने फिलहाल टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन वालों के लिए तीनों कैटेगरी के लिए वैकेंसीज निकाली हैं। टोटल वैकेंसीज 2049 है, ठीक है। और इसमें जो है आपका 18 से 30 साल इसकी एज लिमिट है। बाकी यहाँ पे पोस्ट वाइज होती है अलग अलग, जो पोस्ट की डिटेल है वो भी डिस्क्लोज नहीं है, क्योंकि जो फॉर्म है वो दे आप देख सकते हो, फॉर्म तो अप्लाई हो निकल चुके हैं फॉर्म। अभी कब तक है लास्ट डेट? 18 मार्च। अभी आज वीडियो आज हो गया 11 तारीख, ठीक है। तो 18 तारीख तक आपका टाइम है, आप अप्लाई कर सकते हैं। करेक्शन डेट 22 से 24 मार्च है और आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है वो मई स्टार्टिंग में होगा। एक्सपेक्टेड फर्स्ट वीक ऑफ मई आप मान सकते हैं जब आपका इलेक्शन मतलब ये एग्ज़ाम जो है वो होगा। साथ में फीस की अगर बात करें as per the central government vacancies तो जनरल ओबीसी को ही सौ रुपये देने होते हैं। बाकी आप चाहे गर्ल हैं चाहे आप S C S T P H हैं, आपके लिए एग्जाम्प्ट होता है, नो फीस रिक्वायर्ड। वैसे मैंने इनका ऑफिशियल आपका ये पीडीएफ भी डाउनलोड की हुई है, बट ये 167 पेज की है, तो भाई मैं स्वाइप करते करते थक जाऊंगा। आपको अगर पढ़ना है तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। एसएससी का सिलेबस सबको ही पता होगा, गूगल पे मिल जाएगा आसानी से, आप जाकर क्रैक कर सकते हैं। टेंथ ट्वेल्थ तो ग्रेजुएशन लेवल वैकेंसीज आ रही हैं, ठीक है दोस्तों। आपको ही पता होगा एलडीसी क्लर्क की वैकेंसीज होती है जो ट्वेल्थ लेवल पर होती है। बाकी आपको पता होगा सीजीएल की वैकेंसी होती है जो ग्रेजुएशन लेवल पर होती है, एमटीएस की वैकेंसी होती है जो टेंथ लेवल पर होती है, और सभी आपके सामने है।
नेक्स्ट भर्ती की अगर बात करें गाइस, वो जो यहाँ पे आ रही है आपकी, वो एसएससी की सब इंस्पेक्टर की भर्ती है। तो कौन कौन चाहता है कि उसकी पुलिस में नौकरी लगे? अगर आप भी ऐसा ही बनना चाहते हो, जी हाँ टू स्टार ऐसा ही बनना चाहते हो, तो दिल्ली पुलिस में यानी कि सेंट्रल आर्म फोर्सेज में, पुलिस फोर्स में वैकेंसी निकली हुई है। जॉब होगी आपकी सेंट्रल की, क्योंकि आपको ही पता होगा दिल्ली में जो पुलिस रहती है वो सेंट्रल पुलिस होती है, ठीक है ना। <clears throat> अब यहाँ पे देखिए, इसकी जो एप्लीकेंट डेट है वो अभी चार तारीख को स्टार्ट हुई है और 28 मार्च तक आप अप्लाई कर सकते हो, यानी कि अभी आपके पास काफ़ी टाइम है, पंद्रह पंद्रह दिन से ज़्यादा हैं, आप इजीली जाकर अप्लाई कर सकते हैं। और फीस वही जनरल के लिए सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए कोई नहीं, और गर्ल्स के लिए भी एग्जाम्प्ट है। अगर आपकी कोई करेक्शन हो गई फॉर्म में तो आपको दो सौ रुपये पे करने पड़ेंगे फर्स्ट टाइम, और अगर फिर भी ठीक नहीं हुई करेक्शन तो सेकंड टाइम में पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। इसीलिए जब फॉर्म भरें तो गलती बिल्कुल ना करें, ठीक है। चलिए एज की बात करें तो 20 से 25 साल आपकी एज है। एलिजिबिलिटी चार हज़ार एक सौ सतासी, यानी कि एक्सपेक्टेड बयालीस सौ, लगभग बयालीस सौ वैकेंसीज यहाँ पर निकली हैं। क्योंकि देखो ग्रेजुएशन डिग्री होती है किसी भी एसआई के लिए, तो यहाँ पर बैचलर डिग्री आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री है, चाहे आपने बीए किया है, बीएससी किया है, बीकॉम किया है, आप एलिजिबल हो। साथ में दो तरह की है, एक दिल्ली एसआई है, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए आपके पास, सबका बना हुआ होगा। अदर पोस्ट के लिए बस आपको ग्रेजुएशन, ठीक है जी। अब आपको पता ही होगा कि अगर आप पुलिस या किसी भी फोर्स में भर्ती के लिए जा रहे हो तो आपको रिटर्न एग्जाम्स के साथ साथ फिजिकल क्वालिफिकेशन या फिजिकल एलिजिबिलिटी भी दिखानी होती है। वो क्या क्या है, लेट्स सी. बॉयज़ के लिए जो हाइट है आपकी 170 सेंटीमीटर, ये जनरल ओबीसी की बात कर रहा हूँ, एससी सभी की, ठीक है। एसटी के लिए बस अलग होता है, एससी तक के लिए सेम हो गया। अब 80 टू 85 चेस्ट होगा आपका, जो आप फुलाओगे चेस्ट को। 100 मीटर्स की रेस होगी जो 16 जी हाँ सेकंड में आपको कंप्लीट करनी होगी। और उसके अलावा लॉन्ग जंप होगी 3.65 मीटर, हाई जंप होगी 1.2 मीटर, शॉर्ट पुट होगा 4.5 मीटर। और चांसेस आपको मिलेंगे तीन, तीन में से आपको करके दिखाना है, एक बार भी कर दिया देन सेट. एसटी वालों के लिए 162.5 सेंटीमीटर हाइट है और चेस्ट है 77 से 82। अब बात करते हैं गर्ल्स की, तो जो गर्ल्स की हाइट है 157 और सेंटीमीटर, और एसटी वाली गर्ल्स के लिए 154 सेंटीमीटर। रेस आपकी 100 मीटर्स की 18 सेकंड आपको मिलेंगे, दो सेकंड फालतू। बाकी यहाँ पे 2.7 मीटर की लॉन्ग जंप और 0.9 मीटर्स की हाई जंप, और बाकी शॉर्ट पुट और ये ज़रूरत नहीं है, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं इनके नोटिफिकेशन की बात करूं तो नोटिफिकेशन जो सीपीओ कहते हैं इसको, इनका जारी हो चुका है। ये आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है। मैं पहले सैलरी आपको बता दूं, सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ, एक्सपेक्टेड सैलरी पचास साठ हज़ार के आसपास बैठती है, डी ए टी ए सब मिला के, ठीक है। तो ये चीज़ समझो मेरी बात को, ये बेसिक है, सैलरी होती है पचास साठ हज़ार के आसपास।
नेक्स्ट वैकेंसीज आ रही है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की तरफ से। जी हाँ, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में जो वैकेंसी है एयू की, वो आ रही है डिफरेंट पोस्ट पर। इसकी लास्ट डेट है एक अप्रैल, स्टार्ट हुई थी एक मार्च को। ओके, आप अप्लाई कर लेना। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सोलह सौ रुपये फीस है, एस सी एस टी के लिए आठ सौ रुपये है और बाकी पीएच के लिए हंड्रेड रुपीज़ है। पोस्ट वाइज बात कर लेते हैं। अगर आपने टेंथ और आईटीआई किया हुआ है या खाली टेंथ किया हुआ है, आईटीआई की ज़रूरत नहीं है, तो आपको एक सौ इकतालीस पोस्ट निकली हुई है दसवीं वालों के लिए सिर्फ, नो आईटीआई मोस्टली रिक्वायर्ड। उसके बाद यहाँ पे टेंथ वालों के लिए जी हाँ, मैकेनिक की वैकेंसी अलग है, इसमें आईटीआई चाहिए। उसके अलावा यहाँ पे बैचलर डिग्री वालों के लिए टाइपिस्ट का काम है, क्लर्क कम टाइपिस्ट, जिसके लिए बैचलर डिग्री और थर्टी से ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट, बहुत आसान होता है। एक एसएससी में जब स्टेनोग्राफर की वैकेंसी निकलती है तो अस्सी से सौ वर्ड्स पर मिनट की स्पीड मांगते हैं, यहाँ पर तो पच्चीस से तीस ही मांगी है, पंद्रह दिन में तैयारी कर लोगे। ये उनके लिए है जो क्लर्क बनना चाहते हैं। कुछ लोग पूछेंगे हम अगर यूपी के बाहर से हैं तो हम भी अप्लाई कर सकते हैं कि हाँ जी, अदर स्टेट वालों का कुछ परसेंट कोटा होता है, पाँच से पंद्रह परसेंट के बीच में, तो आप अप्लाई कर सकते हो अगर आपको स्ट्रेंथ है कि आप अटैम्प्ट कर लोगे, ठीक है। बाकी वेरियस है, काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी, मैं नहीं बताता, इसका लिंक दे दूँगा, आप जाके चेकआउट कर लेना। डिफरेंट वैकेंसीज है, टीचिंग फील्ड में भी, नॉन टीचिंग में भी, क्लर्क में भी और फोर्थ ग्रेड में भी, अलग अलग पोस्ट पर, ठीक है। उसी हिसाब से इनकी सैलरी है। और लास्ट वैकेंसी जो आती है आपकी, वो आ रही है रेलवे की तरफ से, RRB railway protection force RPF. RPF की वैकेंसी जो निकली है गाइस, उसकी लास्ट डेट अभी तो अप्लाई डेट भी नहीं स्टार्ट हुई है, पंद्रह अप्रैल को स्टार्ट होगी, मैं पहले ही बता रहा हूँ आपको, ठीक है ना। रेलवे की भर्ती है, ऑल इंडिया से सब अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह अप्रैल को फॉर्म स्टार्ट होंगे और चौदह मई तक चलेंगे, ठीक है जी। और फीस रहेगी इसकी पाँच सौ जनरल ओबीसी डब्ल्यू के लिए, एस सी एस टी के लिए ढाई सौ और बाकी फीमेल के लिए भी ढाई सौ, करेक्शन चार्ज भी ढाई सौ। देखो यहाँ पर दो पोस्ट हैं, कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर। कांस्टेबल के लिए एज है अट्ठारह से अट्ठाईस और सब इंस्पेक्टर के लिए एज है बीस से अट्ठाईस, ठीक है। ये आपकी भर्तियाँ हैं, टोटल वैकेंसीज। आपकी कांस्टेबल कोई भी टेंथ पास आउट अप्लाई कर सकता है, एसआई के लिए मिनिमम ग्रेजुएशन चाहिए। आप ये आपकी स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपकी सारी इनकी एलिजिबिलिटी है फिजिकल, ये आपको कंप्लीट करनी होगी। बस सैलरी तो आपको पता ही है, अच्छी खासी मिल जाती है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। एक बार सैलरी आपको दिखा देते हैं। देखो यहाँ पे ना नोटिफिकेशन, जो कंप्लीट नोटिफिकेशन है वो जारी नहीं हुआ, बस एक इस तरह का आपको ये नोटिफिकेशन जारी किया था मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें जो है सैलरी वगैरह डिस्क्लोज नहीं है। जैसे इसका कंप्लीट नोटिफिकेशन आता है आ, मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, या तो पोस्ट पर ही डाल दूंगा अपने चैनल की, या टेलीग्राम पर डाल दूंगा। जिन्होंने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया, लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, हैव अ नाइस डे।